हेलो एवरिवन, क्लास 7 सबजेक्ट इंगलिश टॉपिक मेकबेथ सुटुरूर्ण्स, मेकबेथ एक्चुली ट्रैज़ोडी प्ले रिटन बाई विलिम शेक्ष पेर एंड एडिटेड बाई थॉमस मेकडोनग सुटुरूर्ण्स, यह जो मेकबेथ है यह एक ट्रैज़डी प्ले है, ट्रैज़डी प्ले मीन्स जिसमें लॉस्ट पे जो क्रेक्टर होता है, मेन क्रेक्टर उसकी डेथ शो की जाती है, ठीक है असल में ये जो प्ले है ये बहुत बड़ा प्ले है लेकन इसका इडिट करके आपकी बुक में इसका पार्ट दिया गिया है ठीक है जिसका नाम क्या है? मैकबेथ तो इसमें कुछ क्रेक्टर हैं जिनका नाम है डंकन और तूसन नेमली डोनल बेटा है उसकी वाइप है तो जब हम इस चेप्टर को पढ़ेंगे तो ये जो क्रेक्टर है यह सामने आ जाएंगे, ठीक है, कौन-कौन से हैं Let's start the chapter The play opens with the three witches who intend to meet Macbeth, Thony of Glamis Macbeth, King Duncan's general and Ben-Q returns victorious from war and encounter the three witches on a head They predict that Macbeth will be the king To Ben-Q, they say Though shalt get kings, though shall be none The witches disappear before they could be questioned further In the meantime, the king's messenger arrives Macbeth is to receive the title and possessions of Thony of Codder who has proved a traitor in the rebellion and is under sentence of death upon learning that he is the new Thony of Codder Macbeth begins to entertain the idea that the witches' words may prove true Ben-Q observes that Macbeth is absorbed with the possibilities raised by the prophecy Actually, यह जो play है, यह तीन विचिस के साथ शुरू हो जाता है यानि के जब यह प्ले ओपन होता है तो तीन विचिस आती हैं जो के कहती हैं थानिया ग्लैमस तो Macbeth जो के डैंकन्स जेनरल होते हैं और Ben-Q जो विक्टोरियस वार से वापस आते हैं उन्हें रास्ते में तीन विचिस मिलती हैं जो यह प्रेडिक्ट करती हैं कि जो Macbeth है वो यानि के किंग बनेंगे Macbeth जो हैं उन्हें वो विचिस जो विचिस मीन्स चोड़े लें वो चोड़े लें Macbeth को बताती हैं कि आप नेक्स्ट किंग बनोंगे और बेंकियों को बताती हैं आप तो किंग नहीं बन पाओगे लेकिन आपके यहां राजों का जनम होगा तो यह बताते हुए जो विचिस होती हैं वो गाइब हो जाती हैं कि ये लोग उसे कोई क्वेस्टिन करें तो वो तीनों की तीनों गाइब हो जाती है तो कुछ समय के बाद किंग एक मैसेंजर को बेज़ता है Macbeth is to receive the title and possession of Thani of Corder who has proved a traitor in the rebellion and is under sentence of death तो वो Macbeth को बेज़ते हैं एक संदेशा बेज़ते हैं उसमें ये लिखा गया होता है कि जो Thani of Corder है वो प्रू हो चुका है traitor, traitor means गदार यानि कि वो गदार पुरू हो चुका है in the rebellion and is under sentence of death तो आप वो बगावत न करें इसलिए उसे मोद दी जाए ठीक है? यानि कि उसको मोद की सजा सुनाईगी ताकि वो भाग न जाए बगावत न कर ले क्योंकि वो अब गदार हो चुका है upon learning that he is the new Thani of Corder तो जब ये Macbeth ने सुना कि अब उसे अब ऐसा लगा कि आब जो निया Thani of Corder होगा वो में ही बनूगा Macbeth begins to entertain the idea that the which is verse may prove true तो Macbeth को अब ये लगने लगा कि वो ये इस बात का यानि कि उन्हें अपने दिमाग में ये सोचने लगे कि जो विचिज की प्रोफेसी थी वो true होने लगी है यानि कि सई होने लगी है क्योंकि विचिज ने Macbeth को कहा था कि आप किंग बनूँगे तो जब वहां से किंग का संदेशा आया Macbeth को कि जो थाने आफ कारडर जो थे वो गदार हो चुके हैं यानि कि वो आप भाग न जाएं उन्हें मोद की सजा दी गई है तो यह सुनके उन्हें ऐसा लगा कि जो नेक्स्ट थाने आफ कारडर है वो मैं ही बनूँगा तो उसको ऐसा लगा कि जो विचिज की प्रोफेसी थी वो true होने वाली है तो बैन कि अब्ज़रो दैट Macbeth is observed with the possibility raised by the प्रोफेसी तो Macbeth जो यह बैन क्यों थे बैन क्यों कहने लगे कि यह जो चोडेलों की यह जो प्रोफेसी है यानि कि पेशन गोई है यह हकीकत नहीं हो सकती है तो यह किससे कहते हैं Macbeth से कि यानि कि यह असल में यह सब होता नहीं है ये चोडेल कैसे प्रोफेसी यानि पेशनगोई दे सकती हैं कि आप किंग बनोगे और जो मैं हूँ तो मैं किंग नहीं बन पाऊंगा और ये जो सब पेशनगोई जो इन्होंने विचिज ने दी हैं ये मुझे लगता है ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता सो स्टुडन्स इस से आगे हम कल पढ़ेंगे इन्शालला तब तक के लिए अल्ला हाफिज